जय हिंद बच्चों, आज हम बात करेंगे कक्षा दसवीं एनसीईआरटी पुस्तक के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के बारे में, जो कि अध्याय बारह विद्युत से संबंधित है। ये प्रश्नोत्तर बोर्ड परीक्षाओं के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। बेसिक साइंस से रिलेटेड इन प्रश्नोत्तरों की तैयारी आप बहुत अच्छे से करें, ताकि आप वर्तमान में बोर्ड परीक्षा की तैयारी के साथ साथ भविष्य में आयोजित होने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी अपने आप को तैयार कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला प्रश्न, प्रतिरोध का मात्रक है। प्रतिरोध का मात्रक क्या है? ओम। दूसरा, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? उत्तर है एम्पियर। विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर। विद्युत धारा का मापक यंत्र है अमीटर। विद्युत धारा को किससे मापते हैं? अमीटर से। फ्यूज को किसी संयंत्र के साथ किस क्रम में जोड़ा जाता है? श्रेणी क्रम में। विभवांतर का मात्रक है वोल्ट और विभवांतर का मापक यंत्र है वोल्ट मीटर। विभवांतर को किससे मापते हैं? वोल्ट मीटर से। एक अश्व शक्ति या हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? अर्थात एक एचपी में कितने वाट होते हैं? तो याद रखिएगा 746 वाट, 746 वाट होते हैं। अगला प्रश्न, विद्युत आवेश का मात्रक है कूलॉम। अमीटर को परिपथ में सदैव कैसे जोड़ा जाता है? तो अमीटर को ध्यान रखेंगे श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। घरों में सभी विद्युत उपकरण किस क्रम में जोड़े जाते हैं? तो ये समानांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। हमारे घर में जो विद्युत उपकरण होते हैं वो किस क्रम में जोड़े जाते हैं? समानांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं। कभी-कभी ये प्रश्न पूछा जाता है विद्युत धारा क्या है? तो आवेश प्रवाह की दर को हम विद्युत धारा कहते हैं। एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध होता है शून्य। एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है अनंत। दोनों के बीच में अंतर ध्यान रखेंगे। एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध होता है शून्य और एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है अनंत। विभवांतर, धारा और प्रतिरोध में संबंध लिखिए तो इन तीनों के बीच में संबंध है V बराबर I R. विभवांतर, धारा एवं प्रतिरोध के बीच में संबंध है V बराबर I R.
आवेश एवं विद्युत धारा में क्या संबंध है? तो आवेश और विद्युत धारा में संबंध है I बराबर Q by T, जहां I विद्युत धारा है, Q आवेश है एवं T समय है। तो ये संबंध याद रखेंगे, I बराबर Q by T। अधिक विभवांतर प्राप्त करने के लिए सेलों को किस क्रम में जोड़ते हैं? तो श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। यदि अधिक विभवांतर प्राप्त करना है तो सेलों को हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। पार्श्व क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों के सिरों पर क्या समान होता है? तो इनके सिरों पर विभवांतर समान होता है। प्रतिरोधों की श्रेणी क्रम में जुड़े होने पर किसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता? तो विद्युत धारा के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। किसी चालक में प्रवाहित विद्युत धारा और उसके सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर के परस्पर संबंध का पता किसके द्वारा लगाया गया? ओम के द्वारा लगाया गया था। ओम ने नियम, अपना नियम दिया था। वोल्ट मीटर को परिपथ में किस प्रकार संयोजित किया जाता है? तो यह समानांतर क्रम में संयोजित किया जाता है। वोल्ट मीटर को समानांतर क्रम में संयोजित किया जाता है। किसी विद्युत धारा के सतत एवं बंद परिपथ को कहते हैं विद्युत परिपथ। परिभाषा के रूप में भी पूछा जा सकता है कि विद्युत परिपथ क्या है, तो किसी विद्युत धारा के सतत एवं बंद परिपथ को विद्युत परिपथ कहते हैं। उस युक्ति का नाम लिखिए जो किसी चालक के सिरों पर विभवांतर रखने में सहायता करती है। तो इसका उत्तर है विद्युत सेल या बैटरी। उस युक्ति का नाम क्या है? विद्युत सेल या बैटरी। किसी विद्युत उपकरण में विद्युत ऊर्जा के व्यय की दर को क्या कहते हैं हम? इसे हम कहते हैं विद्युत शक्ति। ध्यान रखेंगे, किसी विद्युत उपकरण में विद्युत ऊर्जा के व्यय की दर को कहते हैं हम विद्युत शक्ति। और विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? वाट होता है। विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। हम लोग जानते हैं कि हमारे घर में जो बल्ब या सीएफएल या एलईडी या कोई भी चीज जो उपयोग में लाई जाती है विद्युत से संबंधित, उसको हम किससे नापते हैं? वाट से, कि यह इतने वाट का सीएफएल है, इतने वाट की एलईडी है, ये सब कुछ हम वाट में मापते हैं। इसलिए इसे क्या कहा गया है? विद्युत शक्ति का ये एसआई मात्रक है। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? किलोवाट घंटा। इसे क्या कहते हैं हम? किलोवाट घंटा कहते हैं। व्यापारिक मात्रा है, क्योंकि इसका उपयोग बृहत पैमाने पर होता है, इसलिए इसे हम कहते हैं व्यापारिक मात्रक। और ये है किलोवाट घंटा, के डब्ल्यू एच, जिसे सामान्य बोलचाल में हम यूनिट कहते हैं। जो आपके घर में बिजली का बिल आता है वो यही है, इसे हम कहते हैं एक यूनिट।
फिर विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या है? तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक है वाट घंटा। विद्युत ऊर्जा का मात्रक है वाट घंटा। विद्युत ऊर्जा शक्ति एवं समय का गुणनफल होती है, इसलिए विद्युत ऊर्जा का मात्रक है वाट घंटा। शक्ति एवं समय का गुणनफल है तो शक्ति के लिए वाट और समय के लिए गुणनफल। तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक है वाट घंटा। तीनों में अंतर है, ध्यान रखिएगा। विद्युत शक्ति का वाट है, विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक किलोवाट घंटा है, व्यापारिक मात्रक किलोवाट घंटा है और विद्युत ऊर्जा का मात्रक है वाट घंटा। ये आपके एनसीईआरटी पुस्तक में दिया हुआ है, तो आप इन्हें अच्छे से तैयार कर लें। परीक्षा के लिए अत्यंत उपयोगी है, साथ ही साथ प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी अत्यंत उपयोगी है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।